केसरिया बालम आओ ना पधारो मारे देश। जी हाँ, देश से हजारों मील दूर बैठे देश की याद तो आती ही होगी। वो चांदनी चौक की तंग गलियां, वो परांठे वाली गलियां, वो गर्मा गर्म दूध में जलेबियों को डुबो कर खाया जाना, वो माँ के हाथों से सिकती हुई मेथी और बाजरे की रोटियां, वो चौबारे पर जाकर छत पर खड़े होकर रंग बिरंगी पतंगों का उड़ाना, और वो डेसू के पावर कट, मच्छरों का काटा जाना, हरिद्वार में जाकर गंगा में डुबकी लगाना। बेशुमार यादें हैं आज भी हमारे साथ। जी हाँ, इन्हीं यादों को ताज़ा करने के लिए, इन्हीं फासलों को, इन्हीं दूरियों को कम करने के लिए हर हफ्ते के हिसाब से हम लेकर आ रहे हैं एक बिल्कुल नया प्रोग्राम हॉटलाइन देश। तो इससे पहले कि हम इस सिलसिले को आगे बढ़ाएं, क्यों ना तारुफ हो जाए हमारे कनाडा में बैठे उन साथियों के साथ, हरबिंदर बदवार जी और उनके साथ बैठी हुई हैं डॉक्टर रीटा बगई जी, आप भी दिल्ली से ही हैं, और आप दोनों के साथ बैठे ओमनी स्टूडियो में हाजरीन नाजरीन कनाडा के।
प्रोग्राम हॉटलाइन देश में आप सबका एक बार फिर से गर्मजोशी के साथ स्वागत है। प्रोग्राम के अगले पड़ाव में हम आपको लेके चलते हैं भारत में, दिल्ली में, जहां हमारे स्टूडियोज में मौजूद हैं शमी नारंग जी, जो टेलीविजन और मीडिया पर्सनालिटी हैं।
जी, मैं हिंदुस्तान में बैठकर हिंदुस्तान की जानिब से आप सभी का स्वागत करता हूं, खुशामदीद कहता हूं, और आपके सवालों का जवाब देने के लिए आज हमारे साथ आए हुए हैं ओवरसीज मिनिस्ट्री इंडियन अफेयर्स के जॉइंट सेक्रेटरी जनाब मलय मिश्रा साहब। मलय मिश्रा साहब, आपका स्वागत है।
ओमनी आप सभी दर्शकों को आ, हमारा नमस्कार। और ये एक पहली बार एक कोशिश किया जा रहा है आपके सामने आपको हम देख सकते हैं और आपसे बात कर सकते हैं ये कनेक्टिविटी के ज़रिए, तो हमें बहुत अच्छा लग रहा है और हम चाहेंगे कि आप भी हमें डायरेक्टली ये सवाल पूछें जिसका जवाब जहाँ तक हो सकता है हम देंगे आपको।
यहाँ पर गर्मा गर्म सवाल तैयार हैं और आपका वहाँ दिल्ली में गर्मा गर्म मौसम है। सिलसिला शुरू करते हैं सवाल और जवाब का।
काफ़ी टाइम से सुनने में आ रहा है कि ड्यूल सिटीजनशिप का जो ये मुद्दा है, पहला सवाल ये कि is it here to stay, दूसरा ये कि एक इसका मतलब क्या है, और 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 तीसरा ये कि जो एक आम एनआरआई यहाँ पे है उसको इससे क्या फ़ायदा है।
ये असल में एनआरआईज़ के लिए नहीं है, ये पर्सन्स ऑफ इंडियन ओरिजिन जिनके पास भारतीय पासपोर्ट नहीं है उनके लिए है ये। ये एक ओवरसीज़ सिटीज़नशिप सर्टिफिकेट मिलेगा ये एप्लीकेशन पर, और साथ में एक वीज़ा स्टिकर जो कि एप्लीकेंट के जो पासपोर्ट है, फॉरेन पासपोर्ट, उसमें वो चिपकाएंगे और उसके ज़रिए उस एप्लीकेंट को भारत आने के लिए और कभी वीज़ा की ज़रूरत नहीं होगी। दूसरी बात है कि आप एजुकेशन के मामले में आपको कुछ फैसिलिटीज़ मिलेगा ये उसी कार्ड के लिए। एक्सेप्ट फॉर प्लांटेशन प्रॉपर्टीज़, आप किसी भी प्रॉपर्टी भारत में किसी भी जगह आप ले सकते हैं, उसके 100% रेमिटेंस कर सकते हैं। भारत से जो अप्लाई करेंगे जो लोग, वो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को अप्लाई करेंगे दिल्ली में, और विदेश से जो अप्लाई करेंगे वो किसी भी भारतीय दूतावास में जाके इस एप्लीकेशन को दे सकते हैं।
मेन प्रश्न यह है कि आपने कहा हिंदुस्तान में जो है एजुकेशन है one of the best levels है, वो मैं मानता हूँ, मैं भी वहीं का पढ़ा लिखा हूँ, दिल्ली का ही पढ़ा लिखा हूँ। पर अब जैसे मेरी वाइफ के पास बीएड की डिग्री है दिल्ली यूनिवर्सिटी सीआईई से, one of the prime in the world, वहां पे रह के किसी मिनिस्टर ने या मिनिस्ट्री ने ये क्यों नहीं किया कि दिल्ली यूनिवर्सिटी या किसी भी यूनिवर्सिटी को इस तरह मार्केट नहीं किया इधर कनाडा में कि उनको उस वो वाली इज्जत मिली जाए?
भारतीय जो डिग्रीज़ हैं अपने जो इंस्टीट्यूशन जैसे आईआईटी हुए, आईआईएम हुए, अच्छे अच्छे यूनिवर्सिटीज़ के हैं, वो डिग्रीज़ तो रिकग्नाइज्ड है यूनिवर्सली, इसमें कोई शक नहीं है, टेक्निकल डिग्रीज। अब जनरल डिग्रीज़ जो हैं उसके लिए इक्विवेलेंस होता है, रिकग्निशन ऑफ डिग्रीज़ वो फॉलो करता है अगर इक्विवेलेंस एस्टैब्लिश्ड हो। मान लीजिए दिल्ली यूनिवर्सिटी की कोई डिग्री विज़-अ-वी और किसी यूनिवर्सिटी के साथ अगर इक्विवेलेंस हो तो उस यूनिवर्सिटी में जो स्टूडेंट हायर स्टडीज़ के लिए जाएगा, दिल्ली यूनिवर्सिटी की डिग्री उस यूनिवर्सिटी में रिकग्नाइज होगा। तो ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट नहीं होता है, ये यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी ये डिग्रीज रिकग्नाइज होता है। मैं कॉन्फिडेंस के साथ कह सकता हूँ कि भारतीय डिग्रीज़ का मान्यता अभी पिछले पाँच दस साल से काफ़ी बढ़ा है और भारत के से जो जाते हैं लोग बाहर पढ़ने के लिए, उनका कदर ज़रूर होता है।
फरवरी में मेरा बेटा इंडिया गया तो उसको कस्टम्स पे इतना हरास किया because उसके पास बैकपैक था, ट्राईपॉड था, कैमरा था और वो रणथंभौर में जाना चाहता था। I told him कि you just go through green channel. उसको वहाँ से पुल कर लिया और तीन घंटे तक उसको एक ऑफिस से दूसरे ऑफिस शटल किया और उसको ड्रॉर खोल के बोल रहे हैं कि इधर पैसे ऐसे कर रहे हैं, उसको लैंग्वेज की प्रॉब्लम है, उसको तीन घंटे वहाँ हरास किया और उसको पैसे दिए उसने जब तो उसको छोड़ा।
अगर कोई पैसेंजर आता है अपने सामान वगैरह लेके, उसको चाहिए कि वो पासपोर्ट में ज़रूर लिखवाएं और डिक्लेयर करवाएं। तो डिक्लेयर करने के लिए उनको रेड चैनल में जाना पड़ेगा। वो ग्रीन चैनल में गए थे, जिसका ये मतलब होता कि आप डिक्लेयर के लिए कुछ है नहीं, पर आपके सामान था तो इसको आपको डिक्लेयर करना चाहिए था। दूसरा है कि हैरेसमेंट एट the airport, ये कई केसेस हमारे पास आता है हैरेसमेंट का। उसका अभी ये है कि भारत सरकार ने एक स्पेशल काउंटर खोला है इमिग्रेशन जो देखते हैं एनआरआई पैसेंजर्स के लिए, तो वहाँ एनआरआई जो आते हैं बाहर से उनको स्पेशल हैंडलिंग किया जाएगा उस काउंटर में।
हमारे एक फ्रेंड हैं, उन्होंने एक प्रॉपर्टी वहाँ पे खरीदी हुई थी, प्लॉट खरीदा हुआ था एंड जब वो वापस उसको बेचने के लिए गए उस पर पहले ही किसी ने बिल्डिंग बनाई हुई है and somebody is living there.
असल में इसका सोर्स ये होता है, ये जड़ ये है कि जो आदमी जो है बरसों बाहर रहता है, अपना प्रॉपर्टी कोई ले लेता है इधर या कोई ज़मीन ले लेता है, उसके बाद वो चला जाता है, बरसों वहाँ बाहर रहता है, तो उस एब्सेंस में अपने ही रिलेटिव्स हों या कोई वेस्टेड इंटरेस्ट हों, वो उस प्रॉपर्टी को हड़प करना चाहते हैं। अब ये कहते हैं ज़्यादातर हो सकता है तो वो एक अटर्नी लोकल किसी को लगाए इधर, ताकि कोई डिस्प्यूट हो तो वो उसका रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर वो अपना कार्रवाई कर सकते।
ये जो आज के मुद्दे और डिस्कशन हमने किया है, इनके बारे में फिर से प्रयास करेंगे कि उनका क्या हल निकला और हम लोगों को बताएँगे। हम लोग इस आंसर की तलाश में भी हैं और यही हमारा हॉटलाइन देश में प्रयास है कि हम ऐसे विषय और ऐसे मुद्दे लेकर जिनको आपके सामने आते हैं उनका समाधान कुछ निकल सके और उस समाधान से हमारे को क्या बेनिफिट हुआ है, क्या लाभ हुआ है, वो हम सब आप लोगों को बता सकें।
उड़ जाएगा हंस अकेला। गुरु ग्रंथ साहिब के इस कबीर के दोहे को जब कुमार गंधर्व ने अपनी स्वर लहरियों में, अपनी मधुर आवाज में परोसा, लोग मंत्रमुग्ध हो गए। लेकिन कुमार गंधर्व को मालूम नहीं था कि कनाडा के एक शहर में रहने वाली सुरुचि नामक लड़की, जिसने जीवन की विकलांगता का डटकर मुकाबला किया एक चुनौती की तरह, रोज इसी कबीर के दोहे का सिमरन करती थी।
मॉन्ट्रियल में जन्मी और ओटावा में पढ़ी 21 वर्षीय सुरुचि भार्गव 23 मई उन्नीस सौ नवासी में उस क्षण तक एक आम कनाडा की रहने वाली थी, जब उनकी कार न्यूयॉर्क के एक हाईवे पर दुर्घटनाग्रस्त हो गई।
I guess there was a phone call, and then my parents came to my room to tell, uh, tell me, I was, I was second oldest, that we're leaving right now, we're going to New York because this is what's happened. You know, your sister was in a car accident, and this is what they're telling us, that she's neck down paralyzed.
डेढ़ साल बाद सुरुचि एक अपार्टमेंट में अकेले रहने लगी। 16 साल की उम्र में सुरुचि को कृष्णा के मंत्र की दीक्षा दी गई। पंद्रह वर्ष अकेले अपने अपार्टमेंट में सुरुचि कृष्ण के साथ झगड़ती, रूठती, मन और आत्मा बहलाती। सुरुचि की मांसपेशियाँ दिन ब दिन कमजोर होने लगीं।
उसमें बहुत ज़्यादा जकड़न थी, जिसे हम स्पास्टिसिटी कहते हैं। वो थोड़ा भी हिलती थी तो सारा बदन पूरा ऐंठ जाता था वो।
रात में मैं अकेली रहती हूँ और वो बांध के जाते थे मेरे को और कई पल ऐसे थे कि सिर्फ़ बार बार उस रेलिंग पे अपने आप से यूँ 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 होता था और मैं कुछ भी नहीं कर सकती थी उसको। और मैं भगवान को याद करती थी क्या क्या हो रहा है ये, मुझे ये, मैं हेल्प के लिए भी नहीं कॉल कर सकती हूँ क्योंकि फ़ोन के पास हाथ नहीं जा रहा है। तो जो जब ऐसी रात कटती थी तो मेरे को मालूम है कि मैं मरूँ भी कैसे।
अगर वो व्हीलचेयर में उसको कहीं जाना होता था तो वो एक चद्दर से अपने आप को बांधती थी। बिस्तर पे भी वो अपने आप को एक चद्दर से बाँध बाँध के रहती थी ताकि उसके पैर बिल्कुल उसके शरीर के साथ ना जकड़ जाएँ।
पैर में सारे घाव हो गए थे बाँध के, हाथ में सारे, सारा शरीर बिल्कुल थक चुका था, सारी जगह निशान पड़ चुके थे बांधने के।
Like you need to take muscle spasm, uh, pills for sleeping, pills for uh, going to bathroom, pills for uh, everything.
क्योंकि एक बार क्वाड्रिप्लेजिया हो गया तो वो ट्राई नहीं करेंगे। जो डायग्नोसिस है, मैंने कहा भी मेरे फीलिंग है, दर्द होता है, कुछ टोज़ मूव होते हैं, तो वो कहते हैं हाँ ठीक है वो तो है।
The doctor diagnosed, for example, oh, this is C5, C2, won't be able to walk. And that's the diagnosis, and you, you cannot change it.
Late नहीं पा रही थी तो दुख इतना दिया कि मुझे लगा कि भगवान ये कह रहे हैं कि उठो यहाँ से, कुछ करो।
मैं ढूँढने आई थी उसके लिए रिहेबिलिटेशन सेंटर, मुझे कहीं नहीं मिला। और मैं जिस समय मैं नौ बजे, मेरी एक बजे फ़्लाइट थी और नौ बजे मैं आके मैंने इस अस्पताल को विज़िट किया, फिर डॉक्टर छाबड़ा से बातचीत की।
20 नवंबर 2004 को सुरुचि की मौसी योग भार्गव सुरुचि को दिल्ली के अस्पताल इंडियन स्पाइनल इंजरीज सेंटर में लेकर आईं। योग को पूर्ण विश्वास था कि भारत में सुरुचि की अवस्था सुधरेगी।
जिस समय एयरपोर्ट से उतरकर ज़मीन छुई थी और मुझे लगा काम तो हो गया।
एवरेस्ट पर विजय, सीमा पर घातक हमलों में बुरी तरह से घायल, पद्म भूषण से सम्मानित मेजर आलूवालिया ने अपनी व्हील चेयर से ही स्पाइनल इंजरी सेंटर की रचना कर दी।
आप इस शरीर में रहना आप बर्दाश्त कर ही नहीं सकते। मगर ये भी ज्ञान होता है कि अगर मैंने किसी तरह से साइनाइड या कुछ ले लिया तो मेरी रूह कहीं भटकेगी। और फिर ये भी मालूम है कि ह्यूमन मनुष्य का शरीर ही ऐसा ही शरीर है जिसके अंदर हम भगवान को प्राप्त कर सकते हैं। इसीलिए मैंने अपने आप को रोका, नहीं तो हर रोज़ ये चाहती थी कि मैं यहाँ से निकल जाऊँ।
तुम तो अभी घबरा गए हो, गुरु का तो जब सिर भी कट गया था वो हाथ पे लेके तब भी लड़े थे, क्योंकि ਅਸੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਆਇਆ ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਸਾਡਾ ਤੇ ਥੋੜਾ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਮਤਲਬ ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਲਾ ਕੇ ਬਈ ਇਹ ਕਰਕੇ ਕਰਨਾ ਹੀ ਇਹਨੂੰ ਠੀਕ, किसी ਪਾਸੇ भी करना है करना है।
Go slow.
अस्पताल की टीम ने सुरुचि की नाकाम मांसपेशियों को बेहतर बनाने का काम आरंभ किया। केवल पाँच महीने के इलाज के बाद ही सुरुचि की आठ साल से कैनेडियन सहायक ईवा उसे देखकर दंग रह गई।
First time I didn't like, I, I think she's not her. Like I need to go closer and look her. Uh, are you, are you really Suruchi or not? Then uh, she turned and oh, I was looking. She was so different. She looked like uh, so uh, bright, very happy, uh, like her spirit was grown up again.
Sad and lonely, chant the mantra.
दुख में सुरुचि भगवान को याद करती थी। सुख में वो अपने भगवान में विलीन होकर झूम उठी।
Chant the mantra. Krishna Hare Hare, and you'll be feeling bliss.
Smile जो है वो थर्मोमीटर ऑफ द बॉडी, वो आपकी बॉडी की स्थिति बताता है कि अंदर में खुशी आ रही है कि गम है या क्या है। तो इसीलिए जब तक स्माइल नहीं आएगी पेशेंट की, हमारे जो लोग हैं उसको ट्रीट करते रहेंगे।
Come on. Come on. Take a turn. You have to do this. That's it.
Give me your hand.
No, that's it. That's it. That's it. That's it.
अब सुरुचि अपने अपार्टमेंट की चार दीवारी में कैद नहीं थी।
You have to do this.
सहलाते दिलों और मानवीय स्पर्श द्वारा दर्द को लांघ कर सुरुचि उस स्थान पर पहुँची जहाँ उसकी आत्मा का निवास स्थान था।
Extend your knee. That's it. Come on.
कल सुबह सुरुचि अपना पहला कदम उठाएगी। पंद्रह वर्षों की व्हीलचेयर की लाचारी के बाद क्या सुरुचि चल पाएगी?
I, I don't have explanation for that. Like uh, it's something like a miracle.
And when I saw her walking, I just lost.